फ्रेंड्स, आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैं अपने videos की कंटेंट को खुद से तैयार करता हूँ। रिसर्च करने से लेकर एडिटिंग तक मैं खुद से करता हूँ, जिसमें काफ़ी समय लगता है। मेरी इस हार्डवर्क के बदले में मैं आपसे कुछ नहीं मांगता हूँ सिवाय एक सब्सक्रिप्शन के। तो फ्रेंड्स, इतनी तो मेहरबानी आप कर ही सकते हैं मेरे ऊपर। सिर्फ आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करना है और Notification BELL को दबाना है। आपके एक सब्सक्राइब से किसी की लाइफ बदल सकती है। सो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। हेलो फ्रेंड्स, Allmartz में आपका स्वागत है। मेरा चैनल उन लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल है दोस्तों जो Share Market में इन्वेस्ट करते हैं या फिर इन्वेस्टमेंट शुरू करने की सोच रहे हैं। आज हम लोग Mangalam Drugs and Organics Ltd के बारे में जानेंगे। ये कंपनी बेसिकली मंगलम ग्रुप का ही पार्ट है, जिसे धूत फैमिली ने 1972 में एडवेंट फार्मा प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा प्रमोट किया था। mangalam drugs ने अपने बिजनेस की शुरुआत 1977 में की थी। ये कंपनी मैन्युफैक्चर करती है केमिकल्स को, जिसमें आगे आपका एपीआई परफ्यूमरी हो गया, डिस्पर्स डाई इंटरमीडिएट्स हो गया, बल्क ड्रग्स हो गया और बल्क ड्रग्स इंटरमीडिएट्स हो गया, जो वापी गुजरात में मैन्युफैक्चर किया जाता है, और संगमनेर जो महाराष्ट्र में पड़ता है वहाँ पे भी इसका मैन्युफैक्चरिंग होता है। ये इंडिया के टॉप थ्री मैन्युफैक्चरर्स की लिस्ट में आता है अपने सारे प्रोडक्ट्स के मैन्युफैक्चरिंग करने में। इस कंपनी के पास मल्टी प्रोडक्ट मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ है और R and D research and development की भी फैसिलिटीज़ मौजूद है। अगर बात करें इसके मार्केट कैप की तो आप यहाँ पे देख सकते हैं 226.34 करोड़ का मार्केट कैप है। तो चलिए कुछ प्रीवियस डाटाज देखते हैं इस कंपनी का। मार्च 2016 में इसने नेट प्रॉफिट 16.03 करोड़ का दिया था, वहीं 2017 में 22.28 करोड़ का नेट प्रॉफिट जनरेट किया है। मार्च 2018 में 19.89 करोड़ का नेट प्रॉफिट दिया था और मार्च 2019 में देख सकते हैं निगेटिव में चला गया था, माइनस एट पॉइंट वन टू करोड़ का निगेटिव में नेट प्रॉफिट दिखा रहा है। लेकिन वही देख सकते हैं मार्च 2020 में इसने कम बैक करते हुए 8.25 करोड़ का नेट प्रॉफिट जनरेट कर दिया है। तो यहाँ पे परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा दिखाया है इसने। इसके प्रोडक्ट्स की रेंज काफ़ी डाइवर्सिफाइड है, जिसमें सिनर्जीज मुख्य रूप से है। मंगलम का ब्रांड नेम डोमेस्टिक मार्केट में काफ़ी स्ट्रांग है। इसके पास 20 सालों का एक्सपीरियंस है इस मार्केट का, जिसमें बहुत से सेटिस्फाइड कस्टमर भी बनाया है इसने। तो चलिए जानते हैं कौन-कौन से ये प्रोडक्ट्स को मैन्युफैक्चर करता है। एक्टिव फार्मा इंग्रेडिएंट्स एपीआई के अंडर आ गया आपका एंटी मलेरिया हो गया, एनाल्जेसिक हो गया या एंटी इन्फ्लामेटरी हो गया, डायूरेटिक हो गया, एंटी हाइपरटेंसिव हो गया, एंटी कॉन्वुलसेंट हो गया और एपीआई अंडर डेवलपमेंट में आ गया आपका इंटरमीडिएट्स हो गया, एंटी यूरोलिथिक हो गया। परफ्यूमरी और स्पेशलिटी केमिकल्स में देखते हैं इसका फिनाइल इथाइल अल्कोहल का मैन्युफैक्चर करता है, फिनाइल इथाइल मिथाइल ईथर का भी मैन्युफैक्चर किया जाता है इसके द्वारा, फिनाइल इथाइल एसीटेट का भी मैन्युफैक्चर करता है। डिस्पर्स डाई इंटरमीडिएट्स में देखते हैं इसके कौन कौन से प्रोडक्ट्स मैन्युफैक्चर किए जाते हैं। जैसे कि यहाँ पे दिखा रहा है मेटा नाइट्रो एनिलीन हो गया, मेटा एमिनो प्रोपियोनिलाइड हो गया, मेटा एमिनो एसिटानिलाइड हो गया, पैरा एमिनो एसिटानिलाइड हो गया, पैरा एमिनो प्रोपिनोनिलाइड हो गया, एन साइनो इथाइल एनिलीन और मेटा क्लोरो एनिलीन का भी मैन्युफैक्चर करता है ये।
और भी बहुत सारे इंटरमीडिएट्स है इसके। तो चलिए कुछ कंपनीज के अचीवमेंट्स देखते हैं। इस कंपनी को डीएनबी के द्वारा अवार्ड के तौर पे मैनेजमेंट सिस्टम सर्टिफिकेट मिल चुका है अपने डिज़ाइन डेवलपमेंट के लिए, manufacturing and supply of bulk drugs के लिए और डाइस इंटरमीडिएट्स के लिए भी। इस कंपनी के बल्क ड्रग्स मैन्युफैक्चरिंग प्लांट को डब्ल्यू एच ओ के द्वारा जीएमपी सर्टिफिकेट मिल चुका है। तो देखते हैं क्या पैरामीटर्स हमें बता रहा है अभी। नंबर ऑफ शेयर्स 1.58 करोड़ का दिखा रहा है यहाँ पे। अर्निंग पर शेयर हो गया आपका, ईपीएस हो गया 16.48 रुपीज़ पे दिखा रहा है। पी रेशियो हो गया 8.59 और पीबी रेशियो हो गया 1.83। फेस वैल्यू इसका रुपीज़ 10 पे है। डिविडेंड यील्ड परसेंटेज कुछ भी नहीं है, 0% है। बुक वैल्यू इसका 77.49 रुपीज़ पे है। कैश इसके पास अभी अवेलेबल है 1.63 करोड़ का और डेप्थ है उसके पास 50.04 करोड़ का। तो देख सकते हैं डेप्थ बहुत ही ज़्यादा है अभी। प्रमोटर्स होल्डिंग 15.53% पे दिखा है। सेल्स ग्रोथ हो गया 24.07% पे। आरओई अभी इसका 8.27% पे है और आरओसी है आपका 10.66% पे और वहीं प्रॉफिट ग्रोथ आ गया इसका 2.64% पे।
सो फ्रेंड्स, अब आप इस कंपनी के फंडामेंटल्स अच्छी तरह से जान चुके हैं और पैरामीटर्स को भी हमने देख लिया है। तो अब देखते हैं इसका Share Market में क्या हाल चाल चल रहा है। तो इसके लिए हम लोग चलते हैं दोस्तों मनी कंट्रोल पे।
वीडियो में अभी तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद फ्रेंड्स। आगे बढ़ने से पहले प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। आपके एक लाइक और सब्सक्राइब मुझे मोटिवेट करती है कि मैं और भी अच्छे अच्छे स्टॉक्स आपके लिए ढूंढ कर ला सकूं।
यहाँ से आप देख सकते हैं एनएसई लैब में 142.45 रुपीज़ पे इसका प्राइस चल रहा है अभी और बीएसई में भी लगभग सेम ही है, 142.65 रुपीज़ के अप्रॉक्स चल रहा है अभी। वॉल्यूम एनएसई में 1 लाख के अप्रॉक्स में अवेलेबल है अभी और बीएसई में 23,000 के अप्रॉक्स में अवेलेबल है। अगर बात करें इसके 52 वीक हाई एंड लो की, 20.40 रुपीज़ का इसने लो बनाया था और 175.30 रुपीज़ का इसने हाई बनाया है। इस कंपनी का स्ट्रेंथ भी अभी ज़्यादा दिखा रहा है। तो चलिए चार्ट देखते हैं इसका। चार्ट से हमें पता चल रहा है कि इस साल की शुरुआत से ही इसका प्राइस 25 से 35 रुपीज़ के बीच में मूव कर रहा था और इसने लो दिया है 20.65 रुपीज़ का 19 मार्च 2020 को। उसके बाद से ही ज़बरदस्त इंक्रीमेंट हुआ था इसके प्राइस में और इसका प्राइस इंक्रीज होकर 96.90 रुपीज़ तक पहुंच गया था 11 मई 2020 को। फिर उसके बाद थोड़ा सा फॉल डाउन हुआ है, लेकिन उसके बाद फिर से ज़बरदस्त इंक्रीमेंट दिखाया है इसने और इंक्रीज होकर इसका प्राइस 162.65 रुपीज़ पे पहुंच गया था 27 अगस्त 2020 को। अभी भी इसका प्राइस 140 के रुपीज़ के अप्रॉक्स में मूव कर रहा है। तो चलिए ओवरऑल देखते हैं इसका। पास्ट में देख सकते हैं ज़्यादातर इसका प्राइस 20 रुपीज़ के नीचे ही मूव किया करता था और इसने मैक्सिमम लो 3.50 रुपीज़ का बनाया था 21 मार्च 2014 को और मैक्सिमम हाई की बात किया जाए तो 8 दिसंबर 2015 को 442.40 रुपीज़ का बनाया था। तो चलिए फाइनेंशियल्स देखते हैं इस कंपनी का। सितंबर 2019 में कोई भी प्रॉफिट नहीं है, इसमें 0 करोड़ का दिखा रहा है।
वहीं दिसंबर में एक करोड़ का नेट प्रॉफिट आया था। मार्च में देख सकते हैं फाइव करोड़ का नेट प्रॉफिट हो गया है। इसके बाद जून 2020 में इंक्रीमेंट होकर ये आठ करोड़ का नेट प्रॉफिट हो गया था और 103 करोड़ का नेट सेल्स दिया था। और सितंबर 2020 में 97 करोड़ का नेट सेल्स दिया है और 11 करोड़ का नेट प्रॉफिट जनरेट किया है। तो देख सकते हैं नेट प्रॉफिट में भी इंक्रीमेंट अच्छा हो रहा है। तो चलिए टिकट टेप पे चलते हैं इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न देखने के लिए। जैसे कि यहाँ से देख सकते हैं इसने एक साल में 406.93% का रिटर्न दिया है, जो कि बहुत ही बेहतरीन है। इस स्टॉक का रैंक अभी 1242 पे दिखा रहा है और वॉलेटिलिटी 1.90 के मल्टीपल में है। तो चलिए होल्डिंग देखते हैं इसका। जैसे कि यहाँ पे शो कर रहा है टोटल प्रमोटर्स होल्डिंग 50.53% पे, जिसमें से ये पीला निशान देख सकते हैं, ये प्लेजेड प्रमोटर्स होल्डिंग है 16.96% का। एक्चुअली ये कर्ज में दिया गया शेयर्स है जो किसी डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को दिया जाता है। ज़्यादातर शेयर्स बैंक के पास गिरवी रहते हैं, तो ये थोड़ा सोचने वाली बात है इस स्टॉक के लिए। बाकी म्यूचुअल फंड होल्डिंग्स कुछ है ही नहीं इसमें, अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल होल्डिंग भी कुछ नहीं है इसमें, फॉरेन इंस्टीट्यूशनल होल्डिंग भी कुछ नहीं दिखा रहा है इसमें। उसके बाद आपका रिटेल्स का दिखा रहा है 49.46% पे। तो देख सकते हैं यहाँ पे सिर्फ दो ही प्लेयर्स है जो शेयर्स को होल्ड किए हुए हैं। टोटल प्रमोटर्स होल्डिंग देख सकते हैं 50.53% पे कांस्टेंट ही चल रहा था, लेकिन मार्च में देख सकते हैं इसने काफ़ी ज़्यादा शेयर्स अपने गिरवी रख दिए हैं। फिर धीरे धीरे देख सकते हैं सितंबर में इसने थोड़ा प्लेजेड प्रमोटर्स होल्डिंग को कम भी किया है, तो अच्छा साइन दिखा रहा है ये। इसका इंट्रिंसिक वैल्यू देखा जाए तो current price is more than the intrinsic value दिखा रहा है इसमें।
रिटर्न वर्सेस एफडी का भी कंपेयर किया जाए तो अच्छा रिटर्न दिया एफडी से।
डिविडेंड रिटर्न परसेंट कुछ भी नहीं है क्योंकि आपको पहले ही बताया था जीरो परसेंट है। Entry point good to consider किया जा सकता है और नो रेड फ्लैग जोन में भी कंपनी आ रही है, अभी शो कर रहा है। तो ओवरऑल देखा जाए तो अभी बाउंस बैक कर रहा है ये कंपनी।
कोई भी इन्वेस्टमेंट डिसीजन लेने से पहले खुद भी रिसर्च कीजिएगा या तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर सलाह लीजिएगा।
सो फ्रेंड्स, जाने से पहले लाइक शेयर एंड कमेंट के साथ फॉलो जरूर करें चैनल को।